कि हलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में इस वीडियो क्लास में हम डिसकस करेंगे स्सी का प्रिवेस यर पेपर और यह पेपर 6 अगस्त 2017 को हुआ था मौनिंग शिफ्ट में इस पेपर को हम डिसकस करेंगे यह सैट 3 है तो चलिए देखते हैं इन कोश्चन को इसमें 25 कोश्चन है और यह कोश्चन नम्मर वन जो है यह स्पॉर्टिंग रगा कोश्चन है एक कोश् कोंशन में कोई भी यह आपको नहीं लगती है तो आपका अंसर होगा रगशी चल का इस UCS अटा है उसमें नमक होता है ठीक उसको हम बोलते है और लगून एक जैसे जील होती है, जील के बगल में एक छुटा सा टुकड़ा होता है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं लगून, और ये जोग्रफी का एक वर्ड है, तो लार्जस्ट से पहले इसमें दालगा हुआ है, जो की सही है, चिलका इस दालार्जस्ट, ब्रेकिस वर्ड ब्रेकिस वर्ड जो है, वो भी सही है, इसमें लगून भी सही है, तो इस कोश्टिन में आपका जो आंसर होगा, वो होगा, डी यानि नो एरर, ठीक है, चिलका एक प्रॉपर नाउन है, इससे पहले दाल हम नहीं लगाएंगे, तो ये भी सही है, लार्जस्ट से पहले यहा प्रॉपर नाउन है, तो इस तरीके से ये पूरा सेंटेंस सही है, और इसका आंसर होगा, आपका डी, यानि नो एरर, तो ये जरूरी नहीं है, कि सेंटेंस में एरर हो, यदि आपको लगता है, कि सेंटेंस में कोई एरर नहीं है, तो भी आपको confidently नो एरर आपको लगाना ह अब देखें ये है second question the climb upside the mountains was not easy अब हम इसमें क्लाइम एक word है और क्लाइम को हम verb की तरह भी यूज़ कर सकते हैं और noun की तरह भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर किस तरीके से ये use हुआ है देखें यहाँ पर एक word आया है easy the climb upside the mountain was not easy क्या चीज़ easy नहीं थी ठीक है climb जो था वो easy नहीं था तो climb जो word है ये क्या है ये एक noun की तरह use हो रहा है और इस noun की विशेष्टा बता रहा है कौनसा word easy easy क्या नहीं था easy climb नहीं था ठीक है तो चुक히 ये noun है और इसको noun की तरह ही हम यहां पर use करता है तो इसका meaning भी noun का ही निकलेगा तो climb का मतलब क्या है climb का मतलब होता है जिसे किसी घाटी पर आप चड़ते हैं उपर की तरफ जो चड़ाव होता है तीक है उसको हम बोलते है climb और upside का meaning भी लगबग same ही होता है तो इसलिए क्लाइम के साथ यहां पर अपसाइट वर्ड नहीं आएगा The climb of the mountain आप बोल सकते हैं Climb of the mountain मतलब पहाड का जो चड़ाओ था जो उपर जाने बाले जो रास्ता था ठीक है वो easy नहीं था वो उबर खाबर था The climb of the mountain was not easy तो upside जो word है यहां पर यह एक्स्ट्रा है यहां पर ठीक है और first path में इस mirror है तो इसका answer आपका होगा A इस तरीके से इसको आपको समझना होता है देखे English में जो words होते हैं वो absolute meaning में noun, pronoun, adjective नहीं होते वो आपको देखना होता है कि किस word का किस sentence में कहा पर देखना होता है कि वहां पर उसका context का according meaning क्या निकल रहा है और किस sense में वह use हो रहा है तो यहां पर जो crime word है वो noun की तरह use हो रहा है और इसको हमने कहां से समझा, इसको हमने समझा easy से जो कि एक adjective है तो adjective की मदद से हमने इसको समझा कि ये एक noun है और इसको हम यहाँ पर एक noun की तरह use कर रहे हैं अब ये next sentence है और ये fillers का sentence है SSC का जो pattern होता है इसी तरीके से रहता है कि दो spotting error आएंगे फिर दो synonym andonym आएंगे फिर दो fillers आएंगे फिर दो sentence improvement आएंगे इस तरीके से SSC में आपके questions आते हैं और यहाँ पर direction वाला path इसमें missing है क्योंकि ये PPT है और इसमें इतना space नहीं रहता है इसलिए इसमें direction यहाँ पर आपको लेखे हुए मिलेंगे SSC exam में यहाँ पर directly question को दिया गया है rituals play into the understanding of a society आप देखिए यहाँ पर आपको एक filler भरना है और understanding जो है वो noun है लेकिन किस तरह ही understanding ठीक है देखिए यहाँ पर फिर से वो ही मैं आपको explain करने ही कोशिश कर रहा हूँ understanding यहाँ पर एक noun है तो noun को modify हम किस से करते हैं noun को हम modify करते हैं adjective से तो यहाँ पर आपको एक ऐसा word चाहिए जो adjective हो ठीक है नमबर आपको ऐसा word चाहिए जो adjective हो और ऐसा adjective चाहिए जो understanding noun के साथ match करें ठीक है, ये दो चाहिए आपको देखनी है, तो यहां पर देखे, tactfully तो adverb है, और यहां पर आपको चाहिए adjective, tactfully तो आएगा नहीं, यहां पर, tacit और taciturn, ये adjective हैं, तो ये दोनों आ सकते हैं, tacitly, ये बी एक adverb की तरह काम कर रहा है, जिसमें ly लगा रहता है, वो होते है अट वर्ब ठीक है तो यह दोनों आपने eliminate कर दिये अब taciturn का क्या मतलब है taciturn का मतलब है reserve जो व्यक्ति ज़्यादा नहीं बोलता है by reserve by nature reserve होता है उसको हम बोलते है taciturn तो इसलिए यहाँ पर आपका answer होगा tacit तो यह तो मैंने आपको eliminate करके बताया है कि eliminate करके answers को किस तरीके से निकालना है लेकिन यहाँ पर इसका meaning भी मैं आपको बता जयता हूँ tacit का रथ होता है implied जिसको express नहीं किया गया है जो understood है ठीक है और play into एक phrasal verb है play into का मतलब होता है कि किसी चीज़ को समझने में मदद करना to help support actually इसका मतलब होता है किसी चीज़ को support करने में मदद करना तो rituals play into the tacit understanding of a society जो rituals होते हैं वो हमारी मदद करते हैं यह समझने में कि society का culture क्या रहा होगा जो implied understanding होती है जो implied meaning होता है उसको समझने में rituals जो होते हैं जो परंपराएं होती हैं जो customs होते हैं उसकी मतलब से हम उसको समझ सकते हैं तो इसलिए यहाँ पर tacit जो word है वो सही यहाँ पर आपका answer होगा और इन चारों के meaning भी मैंने आपको बताए है taciturn का आर्थ होता है reserve और tacitly यानि implied तरीके से तो यहाँ पर तो आपको चाहिए नहीं तो इसलिए tacit जो होगा वो यहाँ पर सही आपका answer होगा next हम देखते हैं repetitions bred a sense of with the characters अब देखें यहाँ पर sense of what repetitions से breed कार्थ होता है पैदा होना ठीक है और चुकि यह past tense में है इसलिए यहाँ पर हमने लखा है bread repetitions bred a sense of मतलब repetitions जो है वो पैदा करता है क्या चीज पैदा करता है a sense of किसी चीज का sense वो create करता है लेकिन sense किस चीज का तो यहाँ पर ultimately आपको एक noun चाहिए ठीक है अब इस में से आपको देखना है चारों word मिलते जुलते है तो noun कौन सा है familiar तो adjective है ठीक है तो familiar नहीं आएगा familiarize का अर्थ है verb familiarize जो है वो verb होता है इसलिए familiarize भी नहीं आएगा familiarly adverb की तरह काम कर सकता है familiarity एक noun है तो यहाँ पर आपका आंसर होगा familiarity repetitions bred a sense of familiarity with the characters मतलब किसी चीज को आप यदि repeat करें जैसे तीवी सीजियल्स होते है उसमें एक ही character बार बार आता है तो उससे हम familiar हो जाते हैं उससे के साथ हम familiar हो जाते हैं क्योंकि वो character बार बार रिपीट किया जाता है तो यह sentence का मतलब है तो यहाँ पर चुकी noun आपको चाहिए और noun है इसमें familiarity इसलिए इसका answer होगा आपका ए इस तरीके से इन questions को करना है next हम देखते हैं similar word यह सनोलेम आते हैं pre में दो आते हैं में में करीब 10 या 12 आते हैं incensed का क्या रथ है incensed का रथ होता है बहुत ज़्यादा गुस्यम होना जिसको हम infuriated भी बोलते हैं infuriated तो इसलिए यहाँ पर आपका सही answer होगा देखे एकस्टैटिक का रथ होता है बहुत ज़्यादा खुश यदि आपकी vocabulary अच्छी है तो आप eliminate करके भी सही answer तक आप पहुंच सकते हैं directly भी आप सही answer आप लगा सकते हैं और यदि आपको सही answer किसी word का नहीं आता है तो elimination process को आपको apply करना पड़ेगा एकस्टैटिक का रथ होता है बहुत ज़्यादा खुश elated का रथ भी होता है बहुत ज़्यादा खुश blight का रथ होता है carefree, happy और carefree और exasperated का रथ होता है बहुत ज़्यादा गुस्से में इसका एक रथ over shadow भी होता है घिक है, over shadow जैसे यहाँ पर एक कोई object है और इससे बड़ा कोई object यहाँ पर आजाता है तो इसको over shadow कर देगा तो transcend का रथ k्रास भी होता है और over shadow भी होता है तो इसलिए eclipse यहाँ पर इसका सही word होगा, सही answer होगा क्योंकि eclipse का अर्थपी होता है ओवरिखेड़ करना जैसे ग्रहंड पड़ता है ग्रहंड में एक अब्जक्ट दूसरे अब्जेट को ओवरिखेड़ कर देता है तो इसलिए जो अब्जच्न दखाई नहीं देता है उसी का ग्रहंड माना जाता है सूरिक रहान या चंदर करहान उसमें भी एक अब्जेक्ट दूसरे अब्जेक्ट को ओबर शेड़ो कर देता है तो इसलिए ट्रांसेंट का यहां पर जो आप्शिंस आपके पास दियो हुए हैं उसके अक्वार्डिक्स का मीनिंग होगा नेक्स्ट हम देखते हैं यहां पर आपको आपको आपोजिट वर्ड यानि एंटोनिम बताना है इन कैपेसिटेट इन कैपेसिटेट का मतलब है किसी व्यक्ति या वस्तू की कैपेसिटी यानि छमता को खतम कर देना ठीक है और फैसिलिटेट का रत होता है उसकी छमता को बढ सिचुएशन में ला देना कि वह चल नहीं पाए ठीक है कॉस सम्वन कॉस सम्वन कॉस सम्वन कुछ सम्वन कुछ हम बोलते हैं किसी को किसी को लंगडा कर देना या इस तरीके से किसी को हैंडी कैप कर देना ठीक है उसको हम बोलते हैं क्रिपल इम्मोबिलाइज मतलब और Mame करता है, किसी व्यक्ति को injure कर देना, उसको घायल कर देना, ताकि उसका कोई प्रतिकुलर पाथ, body का कोई प्रतिकुलर पाथ, काम नहीं कर सके, म कर सके, उसका मुर्णते है, तो, incapacitate का, सही, incapacitate का सुनोओने में actually क्रिपल हो सकता है, incapacitate और cripple same word है लेकिन यहाँ पर चुकिए आपको antonym चाहिए इसलिए facilitate यहाँ पर आपका सही answer होगा sentience sentience का जो relation है वो sentiment से है और sentiment का मतलब होता है किसी को regard देना तो इसलिए disregard जो होगा यहाँ पर इसका antonym होगा sentience का antonym होगा disregard यहाँ पर एक idiom और phrase देखते है rat race क्या होता है rat race एक हम ऐसी race को बोलते हैं जिसमें सारे लोग दोड़ते जा रहे हैं wealth के लिए पैसा कमाने के लिए success होने के लिए अपनी health पर ध्यान नहीं दे रहे हैं और मांसिक शांती पर ध्यान नहीं दे रहे हैं और एक trap में फसे हुए हैं उसको हम बोलते है rat race तो इसका सही answer होगा a way of life in which people are caught up in a fiercely competitive struggle for wealth and power ठीक है जहाँ पर cut through competition है यहाँ पर सारे लोग पैसे के लिए सफलता के लिए दोल रहे हैं उस चीज को हम बोलते है rat race तो यहाँ पर सही answer जो होगा वो होगा का मतलब होता है किसी wheel को घुमाना उसको spin करना ठीक है तो यदि आप एक जगे बैठ जाते हैं और एक wheel को घुमाते रहते हैं तो उसमें क्या होगा उसमें आपकी मेहनत तो बहुत होगी लेकिन achieve आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे तो इसलिए इसकार्स होता है expel much effort for little or no gain मतलब ऐसी जगे effort लगाना जिसका कोई gain नहीं मिलना जहां पर आप कोई भी चीच अचीव नहीं कर पा रहे हैं तो इसको हम बोलते हैं spin once wheel see इसमें आपका सही answer होगा next question देखते हैं यह sentence improvement का question है a small makeshift stage with a red curtain for a back drop actually इसमें और होना चाहिए watch constructed ठीक है यहाँ पर होना चाहिए watch constructed तो इसमें a small makeshift stage was हाँ सही है यहाँ पर नहीं होगा यह तो sentence complete है यहाँ पर आपको improve करना है इसमें तो चुकि makeshift का क्यारत है makeshift कारत होता है काम चलाओ एक काम चलाओ stage को बनाया गया वहाँ पर उसको construct किया गया red curtain के साथ ठीक है तो चुकि stage जो है वो singular है इसलिए इसका passive voice में use किया गया है कि stage को बनाया गया किसी व्यक्ति के दोरा बनाया गया और stage जो है यह singular है तो इसलिए हम watch लगाएंगे और watch के साथ V3 लगाएंगे हम passive voice में हमेशा V3 का प्रियोग करते हैं तो इसलिए इसमें आपका सही आंसर होगा वो होगा B चुकि यह passive voice है और past tense है तो past tense के लिए इसमें हम watch लगाएंगे और passive voice में हम हमेशा वोरव की third form का यूज करते हैं तो इसलिए इसमें was constructed जो होगा वो आपका सही आंसर होगा question number 12 देखते हैं take out your binoculars and will see the andromeda galaxy andromeda galaxy एक galaxy का नाम है spiral galaxy है यह और हमारी जो milky way है उसके सबसे पास की यह galaxy है andromeda galaxy binoculars हम बोलते हैं दूरबीन को जिससे हम दूर कीचिया देखते हैं और take out your binoculars and चुकि end के साथ दो वर्ब जुड़ी हुई है यहाँ पर है take out जो की first form है ठीक है take out आपका जो है यह first form है तो यहाँ पर भी आपका first form ही हम इस्तेमाल करेंगे हम will see नहीं बोलेंगे हम cable see बोलेंगे take and see take first form है और see first form है तो इसलिए यहाँ पर सही आंसर आपका होगा see correctly spelled word देखिए ssc में incorrectly spelled word भी आपसे पूछा जा सकता है और correctly spelled word भी आपसे पूछा जा सकता है दोनों ही तरीके के pattern पूछे जाते हैं same word भी आपको दे सकते हैं और अलग-लग word भी आपको दे सकते हैं जैसे चार अलग-लग word दे दिये और उसमें से एक correctly spelled word या incorrectly spelled word आपसे पूछ सकते हैं और एक same word भी दे सकते हैं जैसे यहाँ पर यह same word दिया है और इस same word में से तीन जो spelling है वो गलत है और एक spelling सही है तो जैसे कोई भी powder होता है उसको आप पानी में घुलते हैं तो उसमें जाग बन जाते हैं तो फ्रॉदी की spelling है F-R-O-T-H-B-I और बाइ को यदि आप superlative degree में मतलब फ्रॉदी को यदि आप superlative degree में change करेंगे तो बाइ जो है वो I-E में change हो जाता है I-E और उसके बाद आप S-T लगा सकते हैं तो इसका जो सही spelling होगा वो यही होगा F-R-O-T-H-I-E-S-T ठीक है तो A इसमें आपका सही spelling होगा next question हम देखते हैं bereaving bereaved का आर्थ होता है बहुत ज़दा दुखी या पश्यता पूर्ण होना तो इसलिए bereaving की spelling होती है इसमें E-A आता है B-E-R-E-A V-I-N-G B-E-R-E-A-V-I-N-G C इसमें आपका सही answer होगा यह one word substitution है take away or alter the natural quality of something किसी चीज की natural quality को बदल देना उसको alter कर देना उसको change कर देना उसको हम बोलते हैं denature denature यहाँ पर आपका सही answer होगा unadultured मतलब जिसमें पदूशन नहीं है मतलब जो सही है शुद्ध है authentic मतलब सही limpid हम liquid के लिए इस्तेमाल करते हैं जो transparent होता है और clear होता है उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं तो denature जो होगा यहाँ पर इसका सही answer होगा next हम देखते है decay of organic matter producing a fatted smell fatted smell मतलब बहुती unpleasant smell बहुती बेकार smell कोई सी decay हो जाती है और उसमें से बहुत बेकार smell आती है तो उसको हम क्या बोलते है उसको हम बोलते है putrify putrify will be the right answer here putrify crisp करत होता है kurkura जैसे biscuits होते है neoteric मतलब नया या recent और virgin मतलब जो एकदम fresh है virgin हम virgin कारत होता है कोई भी चीज को हम virgin तब बोलेंगे जब उसको जो पूरी तरीके से untouched है ठीक है तो putrify यहां पर सही answer होगा पराजंबल के यह कुछ questions है यह हम paper solve कर रहे है 6 अगस्त 2017 का morning shift का यह paper है CGL का तो इसमें देखी अलग लग pattern में पूछते हैं कभी चार sentence देते हैं कभी तीन sentence देते हैं इसमें तीन sentence दिये हैं और एक वाला path उपर दिया है इसके साथ आपको link करना है इससे we have seen that when पहला sentence में यही होगा when we deny that a mental image नहीं नहीं यहां से नहीं बनेगा we have seen that when when we deny that a mental image can occupy any portion of space we need not think of हाँ सही है इसी से बन जाएगा यह we have seen that when we when we deny that a mental image can के बाद वर्ब की फस्ट वम चाहिए तो occupy वर्ब की फस्ट वम हो जाएगी तो second sentence यह बन जाएगा when we deny that a mental image can occupy any portion of space we need not need not के बाद वर्ब की फस्ट वम चाहिए तो think यहां पर वर्ब की फस्ट वम हो जाएगी we need not think of it as losing its paths and circling to a point तो यही इसमें आपका सही option होगा z by or x z by or x यानि d इसमें आपका सही answer होगा another major difference another major difference मतलब एक और major difference लेकिन किसी इसका difference की बात कर रहे हैं हम another major difference in comparison with the solar solar के साथ system word जो जाएगा तो इसमें first यह हो जाएगा second यह हो जाएगा और packing of the seven packing of the seven भी meaningful है तो यहाँ पर यह ही आपका answer हो जाएगा z by or x z by or x ठीक है इसमें भी आपका answer होगा d another major difference in comparison with the solar solar के साथ system जो जाएगा solar system is the tight packing of the tight packing किस चीज़ की seven planets की तो टाइड़ पेकिंग के साथ seven planets जो जो रहा है इसमें और solar के साथ system जो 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 आएगा इस तरह के लोजीकली ही आपको इन sentences को connect करना होता है यह आपका active passive voice है active passive voice का एक sentence आया है यह the home owners remodled the house to help its self ठीक है इस तरह के sentences में active ऐसे voice में सबसे ज़्यादा important होता है subject उसके बाद verb और उसके बाद object यह दिए आप इन तीनों चीज़ों को identify कर लेते हैं तो उसके बाद आपका काम बहुत आसान हो जाता है ठीक है क्योंकि active से पैसे में जब आप change करते हैं तो subject object बन जाता है और object subject बन जाता है इसलिए आपके लिए बहुत जरूरी identify करना कि कौन सा element जो है वो object है ठीक है क्योंकि object यह दिया आपने निकाल लिया तो उसको आप वहीं से sentence शुरू होगा active voice का object होगा वो पैसे voice का subject होगा तो सबसे पहले तो आपको यह देखना है कि यह जो sentence मिला है आपको एक्जाम में यह active voice है या passive voice है और उसके बाद active voice है तो passive voice में change करना है passive voice है तो active voice में change करना है passive voice में passive voice की simple सी पैचान होती है कि उसमें एक agent रहता है by के साथ जुड़ा रहता है ठीक है और active voice में जो doer होता है वो खुद ही वहाँ पर काम करता है दा होम ओनर्स री मोडल्ड दा हाउस दा होम ओनर क्या है इसमें subject है री मोडल्ड क्या है वर्ब है house क्या है object है तो object क्या हुआ इसमें object हुआ house, यह हुआ आपका word, यह क्या हुआ आपका subject, तो sentence आपका जो start होगा, वो house से start होगा, ठीक है और यह जो path है to help itself, यह आप end में आप जोड सकते हैं, और यह sentence active है के passive है, यह sentence active voice है, क्योंकि passive voice में हम was और word के साथ, या agmr के साथ, वरिफिकी third form का use करते हैं, इसके लावा passive voice में by लगा रहता है by agent होता है, ठीक है तो इसमें by भी नहीं है, इसमें ismr भी नहीं है, तो इसलिए active voice है, और active voice कौन सा है, यह past tense है यह, क्योंकि verb की second form का प्रियोग हमने यहाँ पर किया है तो इसलिए यह past tense है तो past tense को दिखाने के लिए हम क्या लगाएंगे, was लगाएंगे और was जो है, वो cable एक ही sentence में है, मतलब was और house, चुकि sentence house से start होगा और house दो sentence में है, और दो में से एक में ही was है ठीक है, तो इसलिए आपका उत्तर निकल के आगया, a the house was modeled, remodeled by the homeowners to help it sell, मतलब house को remodeled किया गया था, ताकि इसको आसानी से बेचा जा सके, ये इसका अर्थ है, यहाँ पर ये narration का एक question है, she asked, Ravi, what is worrying you, ठीक है, तो ये डबलू एच का के question है, यहाँ पर इसमें connector जो होगा, वो कुछ नहीं आएगा, और इस sentence को हम, what is worrying you को, हम affirmative में लिखाएंगे, तो ask का तो ask ही रहेगा, Ravi asked, she asked Ravi, what is की जगे, what was आएगा इसमें, actually, तो इसमें आपका answer होगा, ये वाला, नहीं, fourth होगा इसमें, she asked Ravi, what was worrying him, ठीक है, तो इसमें आपका answer ये वाला होगा, she asked Ravi, what was, लेकिन इसमें, हाँ, सही है, ठीक है, इसमें answer आपका ये ही होगा, she asked Ravi, what was worrying him, तो D, इसमें आपका सही answer होगा, ये यहाँ पर एक passage है, और इस passage को पढ़के, आपको पांच questions के answers देने हैं, इस तरह के passage पूछे जाते हैं, तो इसको हम पढ़ते हैं, I had seen this road many years ago, when my parents moved to, मुन्डा कोटू कुरोईशी, our ancestral village, देखें, यहाँ पर किस चीज की बात हो रही है, यहाँ पर past tense की बात हो रही है, कोई व्यक्ति एक story बता रहा है, suppose 5 सल पहले कोई story बता रहा है, और 5 सल पहले वो जो story बता रहा है, यहाँ इसको हम बोलेंगे past to past, ठीक है, I had seen this road many years ago, मैंने इस road को बहुत सल पहले देखा था, when my parents moved to this particular place, इस तरह के जो लंबे नाम दिये जाते हैं, passages में, वो students को डराने के लिए, या confuse करने के लिए दिये जाते हैं, ठीक है, ताकि student under pressure आ जाए, तो इस तरह के नामों से आपको डरना नहीं है, यह simple सा एक नाम है, जैसे आगरा, मुंबई, दिल्ली, जयपूर होता है, उस तरह से एक simple नाम है किसी जगय का, यहाँ पर author बता रहा है कि, I had seen this road many years ago, when my parents moved to, मुंडा को टू पुरोशी, यहाँ पर वो इस रोड के बारे में बता रहा है, तो मैंने कंट्री साइट को एक्सपोर करना शुरू नहीं किया था, कंट्री साइट मतलब गाओं का जो एरिया होता है, हरावरा जो एरिया होता है, that is called कंट्री साइट, तो मैंने कंट्री साइट को explore करना, यानि घूमना फिरना और नई सीजों को सर्च करना, उसको मैंने explore करना शुरू नहीं किया था, I store the unknown road in my head under one day I will, ठीक है, इसका क्या मतलब, देखिए ये थोड़ा सा tricky है, मतलब चूकि मैंने उस road को explore नहीं किया था, जो मेरे गाओं तक जाती थी, वहाँ के areas को मैंने explore नहीं किया था, इसलिए मैंने उस road को अपने head में, एक title के अंतरगत store कर लिया, कभी और मैं आऊंगा और इस road को मैं explore करूँगा, और जो title था, जो था, वो उस road के लिए रखा गया था, उस title का नाम था, One Day I Will, कि एक दिन मैं यहाँ पर आऊंगा, I store the unknown road in my head under One Day I Will, 10 years ago, when I recovered from herionated disc, ठीक है, और जब मैं herionated disc, एक बीमारी का नाम है ये, ये काम किया, I store the unknown road in my head under One Day I Will, 10, ठीक है, यहाँ पर actually sentence ये खतम हो गया, यहाँ से actually ये नया sentence है, 10 years ago, when I recovered from herionated disc, it was to discover that I had a useless left leg, और चुकि ये past की story बता रहा है, और उसके बाद बोल रहा है कि 10 साल पहले जब मैं herionated disc, एक बीमारी का नाम है, उससे जब मैं recover हुआ, तो मेरा एक leg जो था, वो useless हो गया, वो खराब हो गया, it was to discover that I had a useless left leg, though I managed to lose the limp, मतलब मेरा एक lose, मेरा एक जो limp था, मतलब एक पैर था, वो खराब हो गया था, I hated not being able to stride around as I used to, मुझे इस चीज से नफरत थी, कि मैं आप पहले की तरह चल फिर नहीं सकता था, stride around का मतलब होता है, बड़े कदमों से चलना, जैसा कि मैं पहले चलता था, अब मैं वैसा नहीं चल सकता था, क्योंकि मेरा एक पैर खराब हो गया था, यह थोड़ा सा ट्रिकी सेंटेंस है, मतलब मुझे एक चलन्ज चाहिए था, अपने आप से कहने के लिए, कि मैं मेरे को बीमारी है, जो साइटेका और हर्णियेटेड डिस्क की मेरे बीमारी है, उससे मैं बखल नहीं होंगा, उसके प्रैसर मैं नहीं आऊँगा, मतलब उस चीज को मैं एक्सेप नहीं करूँगा, और यहां पर एक्चुली साइटेका जो है, यह पेन होता है, हर्णियेटेड डिस्क भी स्कॉम बोलते हैं, ठीक है, तो इस तरह से यहां पर इसको, दो बार इसको दिया गया है, एक बार इसको साइटेका बोला गया है, एक बार हर्णियेटेड डिस्क बोला गया है, देखें, यहां पर थोड़ा साथ ट्रकी है यह, दा वन डे आइविल, उसके दिमाग में एक इमेज थी, कि मैं इस चीज को फिर से आऊँगा, और फिर से इस रोड को एक्स्पोर करूँगा, वो चीज आ गई, क्योंकि उसको लगा कि मैं चल सकता हूँ, और मैं इसके आगे खुटने नहीं तेकूँगा, site का जो बीमारी है मैं इसके आगे खुटने नहीं देखूंगा और एक दिन मैं इस road को explore करूंगा तो इसलिए यहां पर लिखा है कि thus the one day I will arrived मतलब एक दिन वो चीज जो दिमाग में मेरे store थी वो निकल के बाहर आ गई where does the road by the medical shop lead to मतलब मेडिकल शॉप के बगल में जो रोड है वो कहां तक जाती है where does the road by the medical shop lead to I asked my parents while visiting them next मैंने अपने परेंट से बोला और उन्होंने आंसर दिया चाला वरा मतलब यह करने के लिए चाला वरा का एक element इसमें जोड़ा गया है यह प्लेस का नाम है आगे हम पड़ते हैं it is not an easy road to walk on यह एक सरल रोट नहीं है इस पर काफी उबड़ खाबड़ है ठीक है my father added there are too many ups and downs चाला वरा was a superior grade of a village as compared to मुंदा को तु कुरेशी with a high school a fine library atms and several shops but it also has two approach roads that I had chosen was a narrow back मतलब चाला वरा जो है एक अच्छा बिलेज है जहांपर atms है several shops है library है मुंदा को टु कुरेशी जो है जो ठोला सा backward village है ऐसा इसमें बताया जा रहा है that I had chosen was a narrow back road used by the locals and that settled it for me ठीक है तो जो चाला वरा जो road है वहां तक actually दो road जाती है वहां तक कौचने के लिए I needed to know for myself I could walk a road that was not going to be easy मतलब मैं अपने आपको यह विश्वास दलाना चाहता था कि मैं ऐसी road पर चल सकता हूँ जिस पर चलना आसान नहीं है in the next day I would get up and walk that road again और अग्रे दिन में उठा और उस road पर फिर से चला यह पूरा passage है what is Cytica यह actually is है ठीक है what is Cytica तो Cytica क्या है Cytica है हर नियते डिस्क एक बीमारी का नाम है where did the forefathers of the writer live writer के forefathers जो थे वो कहां रहते थे देखिए वहां पर ancestor एक word दिया है और यहां पर forefathers word दिया है यह पैचान होती है passage की कि आप passage को समझ पा रहे हैं के नहीं वहां पर ancestral village दिया है यहां पर आप देख सकते हैं ancestral village ancestral village का मतलब यहां पर आपके four fathers रहते हैं यह है ancestral village ठीक है तो इसका answer क्या होगा इसका answer आपका होगा इसका answer आपका होगा C इसका नाम है यहां पर आपका सही answer होगा question number 25 देखते हैं what makes चाला बड़ा better than Munda Curacy चाला बड़ा better क्यों था Munda Curacy से better इसलिए था कि वहां पर library थी ATM थे और several shops थे तो यहां पर आपका answer होगा A तो इस तरीके से इन questions को आपको करना है यह set 3 है और यह 6 अगस 2017 का पेपर है morning shift का इसी तरीके से आगे भी आपको पेपर आपको इस e-course में आपको मिलते रहेंगे तो इनकी मदद से आपको एक rough idea होगा कि किस तरीके के questions आपके CGL tier 1 और tier 2 में पूछे जा सकते हैं और इस तरह के questions की काफी ज़्यादा practice में आपको कर बाऊंगा कोई भी आप feedback देना चाहते हैं तो इस email ID पर आप दे सकते हैं और यहां पर जो WhatsApp नंबर और जो contact नंबर उसके through आप उससे contact भी कर सकते हैं तो इस वीडियो क्लास में इतना ही अब मैं आपसे मिलूंगा next वीडियो क्लास में thank you